हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Vikas education academy पर। और आज हमारा टॉपिक है pronoun. Pronoun मीन्स होता है सर्वनाम। अगर इसके डेफिनेशन की बात करते हैं तो pronoun are the word which are used in the place of noun. Pronoun वो शब्द हैं जो कि क्या होते हैं, नाउन के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। For example, Ram is a good boy. तो राम क्या है हमारा नाउन है। कौन सा नाउन है? प्रॉपर नाउन है। तो नाउन को हमने रिप्लेस कर दिया किससे? ही से कर दिया है। तो ही हमारा क्या है? pronoun है। तो pronoun क्या हुआ? नाउन के प्लेस पे यूज़ किया गया। तो he is a good boy. ठीक, तो ये हमारा pronoun है। pronoun कितने कैटेगरीज में डिवाइड किया गया, कितने टाइप्स हैं, उसको हम अभी आगे डीपली स्टडी करेंगे। ठीक, तो बात कर लेते हैं इसके टाइप्स के। तो there are nine types of pronoun. कितने प्रकार pronoun होते हैं? नाइन प्रकार के होते हैं। First one is personal pronoun, second is interrogative pronoun, third is demonstrative pronoun and the fourth is distributive pronoun, fifth is indefinite pronoun, six reflexive pronoun, relative pronoun and the eight is reciprocal pronoun and the last ninth is emphatic pronoun. अगर हम बात करते हैं पर्सनल pronoun के, तो ये हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, कि बहुत ही रूल बनते हैं यहाँ से हमारे पर्सन से। हाँ, तो क्या होता है हमारा पर्सनल pronoun देख लेते हैं एक बार। In personal pronoun we study three person. क्या होता है इसमें हम थ्री पर्सन के बारे में पढ़ते हैं। इसमें क्या होता है कि स्पीकर होता है, तो उधर क्या होता है सुनने वाला होता है, इस टाइप से होते हैं। जैसे कि हम बात करते हैं first person, second person and third person. तो फर्स्ट पर्सन में क्या आते हैं हमारे आई और वी। आई का मतलब मैं और वी का मतलब हम। The second person में कौन से आते हैं? You, it means तुम या आप। तो थर्ड पर्सन में आते हैं हमारे ही, सी, इट और दे आते हैं। ही ही मीन्स वह होता है, सी मीन्स भी वह होता है, बट जो ही होता है एज हम मेल यूज़ करते हैं और सी को क्या करते हैं एज अ फीमेल के तौर पे यूज़ करते हैं। इट हमारा वह होता है, निर्जीव वस्तु के लिए होता है, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए, और दे का मतलब होता है हमारा वे। इसका एक चार्ट है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है हमारे जानना। सब्जेक्ट की हम बात करते हैं पहले पर्सन की, first person, second person, third person. Subject के रूप में हम यूज़ करते हैं इसमें I, we, you, he, she, it और दे को। और इसी का जो ऑब्जेक्ट बनता है हमारा, आई का मी बनता है, वी का अस, यू का यू ही होता है, ही का हिम होता है, सी का हर और इट का इट ही होता है, दे का देम होता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं पोसेसिव केस में, तो आई का हमारा माई या माइन बनता है, वी का आवर या आवर्स बनता है, यू का योर और योर्स बनता है, ही का हिज बनता है, सी का हर या हर्स बनता है, इट का इट्स बनता है, दे का देयर और देयर्स बनता है। सेकंड जो टाइप से हमारा इंट्रोगेटिव है। इंट्रोगेटिव में क्या होता है, when the words what, who, whom, which, whose are used to ask question and are used for those nouns which are questionable, then these word count uh, as interrogative pronoun. मतलब कहने का मतलब ये है जो डब्ल्यू एच टाइप के जो वर्ड होते हैं वो स्टार्टिंग में जब स्टार्ट होते हैं हमारे और कुछ रीजनेबल क्वेश्चन पूछते हैं जिसका कोई सॉल्यूशन यानी कि आंसर होता है, तो उस वर्ड को हम क्या बोलते हैं, इंट्रोगेटिव pronoun बोलते हैं। जैसे कि व्हाट इज दिस, तो यहाँ पे जो व्हाट आया है हमारा क्या है, इंट्रोगेटिव pronoun है। हु रोट दिस बुक, तो हु क्या है हमारा यहाँ पर इंट्रोगेटिव pronoun है। Whom did you give your book, whom क्या है हमारे यहाँ पर इंट्रोगेटिव pronoun है। और इन सब की जो मीनिंग है हमने पहले ही नाउन के पोर्शन में बात कर ली, जो लोग उसको देख रहे हैं उसको नहीं देखे हैं और आके पहले उसको देख लें। टाइप्स ऑफ सेंटेंस में जब इंट्रोगेटिव सेंटेंस आता है तो वहाँ हमने उसको डिस्कस किया है। डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun क्या होता है हमारा, थर्ड ही है। डिमॉन्स मतलब होता ही है संकेत करना, तो संकेतिक वर्ड यूज होते हैं उसी को हम बोलते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun. जैसे कि दिस, दैट, दीज और दोज। फॉर एग्जाम्पल बात करते हैं, this is my house and that is my garden. यहाँ पर दिस और दैट और दीज और दोज का यूज़ क्या हो, कहाँ होता है, कैसे करते हैं, किस कंडीशन में करते हैं, उसको भी हम यहीं पर क्लियर कर ले रहे हैं। दिस का प्रयोग पास की चीज़ों के लिए करते हैं और दैट का प्रयोग दूर की चीज़ों को इंडिकेट करने के लिए किया जाता है। और दिस का जो होता है हमारा प्लूरल फॉर्म दीज होता है और दैट का दोज होता है। दोनों का मतलब सेम होता है, बस खाली वो सिंगुलर और एज ए प्लूरल फॉर्म में यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि these are flower, these are flower and those are birds. तो फ्लावर पास में है बहुत सारे, उनको हमने क्या बोल दिया, these are flowers and those are birds. Next है फोर्थ हमारा टाइप जो है वो है डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun. डिस्ट्रीब्यूटिव मतलब होता ही है कि चीज़ को डिवाइड करना। तो ऐसे वर्ड जो आते हैं हमारे सेंटेंस में पहले उसको हम क्या बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun. जैसे कि each, either, neither are called distributive pronoun due to indicating only one things, person, place और एट अ टाइम। मतलब कि किसी एक चीज़ को एक टाइम पे इंडिकेट करते हैं। जैसे कि each of the boys was given a book, मतलब कि हर एक प्रत्येक लड़के को एक बुक दी जाएगी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है कोई चीज़, तो वो जो वर्ड डिस्ट्रीब्यूट को इंडिकेट कर रहा है वो कौन सा हमारा ईच है। तो ईच वर्ड हमारा क्या बनता है, डिस्ट्रीब्यूटेड pronoun बनता है। सेकंड है either of two girls has done this, मतलब कि दोनों में से किसी ने कर लिया होगा, दोनों ने कर लिया होगा। Neither of two house is good, मतलब कि दोनों में से कोई हाउस सही नहीं है, इसको यार डिस्ट्रीब्यूट कर, काउंट कर रहा है। तो these words come under distributed pronoun. Fifth है हमारा इनडेफिनिट pronoun. इनडेफिनिट मतलब होता ही है अनिश्चित। वो वर्ड जो अनिश्चित चीज़ों को शो करते हैं, इंडिकेट करते हैं, उसको क्या कहते हैं, एज इनडेफिनिट pronoun के में काउंट रखते हैं। जैसे कि सम हो गया, अ फ्यू हो गया, मैनी हो गया, अ लिटिल हो गया, मच हो गया। जैसे कि एग्जांपल लेके समझते हैं, some think that money is not at all. कुछ सोचते हैं कि मनी सब कुछ नहीं है। कितने लोग सोचते हैं, कितने लोग नहीं सोचते, यहाँ पे वो चीज़ पर्टिकुलर नहीं बताया गया है। यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है, एक निश्चितता है कि हाँ इतने लोग हो सकते हैं, इतने लोग हो सकते हैं। तो जो ये वर्ड इंडिकेट कर रहा है सम, इसको हम बोलते हैं इनडेफिनिट pronoun. नेक्स्ट है हमारा सिक्स रिफ्लेक्सिव pronoun. नाम से क्लियर होता है रिफ्लेक्स, जो खुद को रिफ्लेक्ट कर रहा हो, उस टाइप से कुछ है। जैसे कि when self selves are add to my, our, your, him, her, them, it. जब हम सेल्फ या सेल्फ को इन वर्डों के साथ ऐड करते हैं, then the resultant words become reflexive pronoun which are used as object or in the place of object. बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर लिखी है, reflexive pronouns which are used as object. जो रिफ्लेक्सिव pronoun होते हैं वो उसको हम एज अ ऑब्जेक्ट के रूप में यूज्ड करते हैं। जैसे कि ही किक्ड हिमसेल्फ, उसने अपने आप को ही किक मारी। They put themselves into difficulty, उन्होंने अपने आप को किसमें डाल दिया, मुसीबतों में डाल दिया। I cut my hand myself, मैंने अपना हाथ अपने आप ही काट लिया। तो जो ये माई सेल्फ या हिम सेल्फ या देमसेल्फ यूज़ हुआ है, ये एज अ ऑब्जेक्ट यूज़ हुआ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, आगे जाके थोड़ा सा समझ में आएगा, क्लियर होगा आपको। रिलेटिव pronoun क्या होते हैं, संबंध दर्शाने वाले शब्द। These pronouns are that words which are used between the sentence to relate them या show the relation between them. जैसे कि I know the boy, मैं लड़के को जानता हूँ। ही ब्रोक दिस चेयर, इसने कुर्सी को तोड़ा है, ये मैं जानता हूँ। तो यहाँ जो दर्शा रहा रिलेशन कौन सा वर्ड है, who. I know the boy who broke this chair, मैं जानता हूँ उस लड़के को जिसने, हु जिसने इसको चेयर को तोड़ा है। The book which you gave me, जो तुमने मुझे किताब दी है, किताब और जो तुमने दी है, तो इसको कौन कर रहा है, रिलेट कर रहा है, विच वर्ड, जो कि तुमने मुझे दी है।
इंटरेस्टिंग है वो, ठीक है। This is the house that my father built, ये वही घर है जिसको मेरे पिता ने बनाया है। तो यहाँ पे जो दैट वर्ड क्या कर रहा है, ये इन सब में रिलेशन को दर्शा रहा है। नेक्स्ट हमारा है एट्थ टाइप रेसिप्रोकल pronoun. बहुत ही सिंपल है, बस दो वर्ड इसमें हमें पढ़ने हैं, each other and one another. Each other का प्रयोग करते हैं दो के लिए और वन अनदर का प्रयोग करते हैं दो से अधिक के लिए। जैसे कि हम बात करते हैं, these pronouns are used to show the mutual और रेसिप्रोकल रिलेशनशिप, मतलब कि एक दूसरे पे डिपेंडेंट कह लो या एक दूसरे को रिलेट करते हैं। जैसे कि Ram and Shyam helped each other, Ram और श्याम ने आपस में दोनों की हेल्प कर दी, मतलब राम ने श्याम की, श्याम ने राम की कर दी। तो म्यूचुअल रिलेशनशिप यहाँ पर दर्शाया जा रहा है। जैसे कि Ram, Shyam and Mohan helped one another, यहाँ पे तीन लोग हैं, लेकिन दो से अधिक होगा तो क्या हो गया हमारा वन अनदर, यहाँ पे दो हो तो क्या हो जाएगा हमारा each other. Simple. The last is emphatic pronoun. जब सब्जेक्ट किसी वर्ब के एक्शन और बीइंग पर एम्फेसिस यानी कि बल देता है, तब इस भाव को प्रकट करने के लिए हम एम्फेटिक pronoun का यूज़ करते हैं। यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हो गया कि किसी वर्ब, क्योंकि सब्जेक्ट हमारा किससे कर रहा है रिलेट, किसी वर्ब से कर रहा है रिलेट। हिमसेल्फ, माई सेल्फ, जो कि हमने किसमें पढ़ा था, रिफ्लेक्सिव pronoun में पढ़ा था। लेकिन वहाँ पे क्या हो रहा है, वहाँ पे जो वो चीज़ वर्ड थे उन्होंने उसको वहाँ पर एज अ ऑब्जेक्ट यूज़ किया था। यहाँ पे क्या करेंगे, एज अ जो वर्ब को रिफ्लेक्ट करेगा। जैसे कि I solve this problem myself, तो जो मैंने सॉल्व किया है अपने आप क्या किया है, प्रॉब्लम को सॉल्व किया है, यानी कि जो माई सेल्फ क्या कर रहा है, क्या कर रहा है, solve. He choose the school himself, उसने स्कूल अपने आप चूज किया, तो क्या हिमसेल्फ क्या किया उसने, चूज किया है, यानी कि किस पे आ रहा है ये, हिमसेल्फ किस पे डिपेंड हो रहा है, वर्ब को इंडिकेट कर रहा है। तो ये रहे हमारे नाइन टाइप्स ऑफ pronoun.